राजस्थान के टोंक जिले की देवली उनियारा विधानसभा से निर्दलीय प्रत्याशी नरेश मीणा थप्पड़ कांड और फिर समर्थकों के द्वारा की गई हिंसा के बाद से टोंक जेल में बंद है। एसडीएम को थप्पड़ मारना नरेश मीणा को इतना महंगा पड़ गया कि अब उसकी जिंदगी की पुरानी फाइलें तक खोली जा रही हैं। इस कांड के बाद राजस्थान में एक तबका ऐसा है जो नरेश मीणा का समर्थन कर रहा है, तो दूसरा तबका नरेश मीणा पर कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहा है। दरअसल नरेश मीणा की गिरफ्तारी के बाद से मीणा समाज एकजुट होकर नरेश मीणा के समर्थन में रैलियां निकालकर उसकी रिहाई की मांग कर रहा है। तो वहीं एसडीएम अमित चौधरी को थप्पड़ मारने के बाद से जाट समाज एकजुट हो गया और नरेश मीणा के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग से लेकर उसके चुनाव लड़ने तक पर बैन करने की मांग कर दी है और ऐसा नहीं करने पर जाट समाज ने सड़क पर उतरने की धमकी भी दी है। जहां एक तरफ नरेश मीणा जेल में बंद है, तो वहीं समरावता गांव में नेताओं का आना जाना जारी है। इस बीच नरेश मीणा के पिता लोगों से मुलाकात के बाद रो पड़े और अपने दोनों हाथ जोड़ने लगे, जिसके बाद नरेश मीणा के पिता को वहां मौजूद लोगों ने समझाया कि आप रोए नहीं। ये पूरा मामला बारह नवंबर को एक थप्पड़ की गूंज से शुरू हुआ। यहां उपचुनाव को लेकर हो रही वोटिंग के बीच नरेश मीणा और एसडीएम अमित चौधरी के बीच कहासुनी हो गई, जिसके बाद गुस्से में आकर नरेश मीणा ने एसडीएम अमित चौधरी को थप्पड़ जड़ दिया। आरोप है कि निर्दलीय प्रत्याशी नरेश मीणा ने मतदान केंद्र में जबरन घुसने की कोशिश की। शासन और पुलिस अधिकारियों ने जब उन्हें रोका तो उसने हाथापाई शुरू कर दी। वहीं नरेश मीणा ने आरोप लगाया कि एसडीएम अमित चौधरी ने तीन मतदाताओं से चोरी छिपे वोट डलवाया, जिसके बाद कहासुनी हुई और नरेश मीणा ने एसडीएम को थप्पड़ जड़ा। इस थप्पड़कांड के बाद पुलिस ने नरेश मीणा को हिरासत में ले लिया, जिसके बाद उनके समर्थक भड़क उठे और इतना कुछ होने के बाद समर्थकों ने पुलिस की टीम पर ही हमला बोल दिया। समरावता गांव में बेकाबू समर्थकों ने पुलिस की कई गाड़ियों और बाइकों को फूंक दिया, जिसके बाद पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे। इस बीच नरेश मीणा पुलिस कस्टडी से फरार हो गया, जिसके बाद उसने ट्वीट और वीडियो भी जारी किए। इनमें से एक वीडियो बेहद सुर्खियों में रहा, जिस वीडियो में उसने कलेक्टर को मेहंदी उतारने की धमकी दी। हालांकि इस जद्दोजहद के बीच नरेश मीणा को पुलिस ने अगली सुबह गिरफ्तार कर लिया। वहीं कोर्ट में पेशी के बाद नरेश मीणा को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में टोंक जेल भेज दिया गया, जहां नरेश मीणा के थप्पड़ कांड के बाद पूरे टोंक में तहलका मच गया, तो वहीं अब इसकी आंच और बढ़ती जा रही है। बता दें कि नरेश मीणा के खिलाफ पहले से करीब तेईस मुकदमे दर्ज हैं, जिनकी फाइलें एक बार फिर से खोली जा रही हैं, जिससे अब नरेश मीणा की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। NBT ऑनलाइन की रिपोर्ट।